हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel OCC by Vipul sir में। दोस्तों, आप लोगों की तरफ से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे और रोज़ की रोज़ आप लोग कोई ना कोई पूछ ही दे रहा था डेली का डेली कि सर एग्ज़ाम कब होगा, आपका जो बीएससी का एग्ज़ाम है, आप इसका मतलब ग्रेजुएशन में अगर आप हैं, बीए में हैं, बीएससी में हैं या कुछ भी कर रहे हैं ग्रेजुएशन लेवल पर, बीकॉम में हैं, किसी भी में हैं, तो वैसे बीएससी एजी की डेट तो आ गई थी, लेकिन जो लोग दूसरे सब्जेक्ट से हैं, एजी से नहीं है, उनकी डेट अभी नहीं आई थी कि कब एग्ज़ाम से कब एग्ज़ाम होगा उनका कुछ पता नहीं चल पा रहा था। तो आप लोगों की तरफ से बार बार ये कमेंट आ रहा था, जो लोग फिजिक्स से हैं, केमिस्ट्री से हैं, बीएससी कर रहे हैं और ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो उन लोगों की तरफ से बार बार आ रहा था क्वेश्चन कि सर एग्ज़ाम कब होगा ये बता दीजिए। तो उसी से रिलेटेड आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि एग्ज़ाम कब होगा, क्या डेट आ गई है और आ गई है तो कब है, नहीं आई है तो कब तक हो सकता है, क्या अनुमान उसका है, ये सारी बातें हम लोग इसमें करेंगे। और कुछ और इम्पोर्टेंट बात इसमें हम लोग देखेंगे, जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो एग्जामिनेशन फॉर्म के लिए भी आ रहा था आप लोगों की तरफ से कमेंट कि सर मेरा भी ऑनलाइन नहीं हो पाया है तो कब तक इसकी लास्ट डेट है, कब तक ऑनलाइन करें, कहाँ से करें, कैसे करें, ये सारे क्वेश्चंस के जवाब मैं इस वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूँ। तो बिल्कुल धैर्य बना करके, पेशेंस बना करके इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और समझने की कोशिश करिए कि माजरा क्या है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, एक नया नोटिफिकेशन अभी आया है, कल कल आया है और मैं आज वीडियो इस पे बना रहा हूँ। तो ये अभी एकदम बिल्कुल लेटेस्ट नोटिफिकेशन, अगर आप लोगों को पता है तो बहुत अच्छी बात है, फिर आप वीडियो को मत देखिए, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो ये वीडियो आपको लास्ट तक बिल्कुल देखना चाहिए और ठीक से समझने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए बात करते हैं इस नोटिफिकेशन में ऐसा क्या है, मैं क्यों इसको इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ, ऐसा इसमें क्या दिया गया है। तो ये एक छोटा सा ही नोटिफिकेशन आया हुआ है आप लोगों के लिए, और आप इसमें देखेंगे तो एक मिनट, आप इसमें अगर देखेंगे तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ऊपर इसको कर दे रहा हूँ और इन डेट्स पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं डेट आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए कुछ यहाँ पर टेबल बना करके आपको डेट कुछ बताई गई है। जैसे अगर आपका एग्जामिनेशन फॉर्म, ठीक है, बोर्ड का फॉर्म जिसको आप बोलते हैं, रजिस्ट्रेशन फॉर्म जिसको आप बोलते हैं, वही उसी फॉर्म की मैं बात कर रहा हूँ जिसको आप परीक्षा फॉर्म भी हिंदी में बोलते हैं। तो उसकी अगर आप देखेंगे ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो तिथि है वो बढ़ा दी गई है। पहले कम थी, ख़त्म हो गई थी, लेकिन अब इसको बढ़ा दिया गया है और बढ़ा करके आप देखेंगे 21 फरवरी से 28 फरवरी तक कर दिया गया, यानी कि अब आप 21 फरवरी से लेकर के 28 फरवरी तक इसको बढ़ा दिया गया है। अगर अभी तक जिन लोगों का बच गया था, जो लोग नहीं भरे थे, जिन लोगों को नहीं पता था, पता नहीं चल पाया था, कोई भी ऐसा रीज़न था जिसकी वजह से उनका एग्जामिनेशन फॉर्म अभी तक ऑनलाइन नहीं हो पाया है, वो लोग जा कर के साइबर कैफ़े पर ऑनलाइन करवा लें।
ये ग्रेजुएशन की मैं बात कर रहा हूँ, ग्रेजुएशन में, और वैसे ग्रेजुएशन की ही नहीं, यहाँ पे आप देखेंगे दोनों लिखा हुआ है, यूजी और पीजी। यूजी पीजी का मतलब आप लोग समझते होंगे। ये देखिए स्नातक और स्नातकोत्तर लिखा हुआ है, मतलब जो लोग B A B A B S C कर रहे हैं, B A B S C B com कर रहे हैं उनके लिए भी है, और जो लोग M S C M com या एम ए कर रहे हैं उनके लिए भी है ना। तो पी जी का मतलब होता है आप लोग जानते ही होंगे एम ए एम एस सी वगैरह वाला, और स्नातक का मतलब होता है ग्रेजुएशन लेवल, यानी कि आपका बी एस सी वाला मैटर होता है। खास करके ज़्यादातर लोग बी एस सी के ही हैं, तो मैं बी एस सी का ही बार बार यूज करूँगा। बाकी अगर आप लोग बी ए में भी हैं, ग्रेजुएशन लेवल पर किसी भी क्लास में हैं, और ख़ास करके किस यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रहा हूँ तो आपको यहाँ पर दिखाई दिया होगा, मैं बात कर रहा हूँ vbspu यानी कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी जौनपुर की जो यूनिवर्सिटी है, इस यूनिवर्सिटी से जो लोग हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये भी याद रहे कि मैं दूसरी यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी से हैं तो मुझको कमेंट करिएगा, मैं उसका भी नोटिफिकेशन देखूँगा। अगर कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट मुझे लगेगा तो मैं उस पर भी वीडियो आपको बना करके बता दूँगा कि उसमें क्या मैटर है। तो आते हैं, ये vbspu की मैं बात कर रहा हूँ, तो vbspu के जितने भी स्टूडेंट हैं बिल्कुल सतर्क हो जाएँ, उनकी डेट डेट बढ़ गई है ऑनलाइन फॉर्म भरने की, एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की। और मैंने बता दिया कि 21 फरवरी से 28 फरवरी तक, यानी कि आज 21 फरवरी है और आज से लेकर के आप 28 फरवरी तक बिल्कुल अभी फॉर्म को भर सकते हैं। जो लोग नहीं भरे हैं फटाफट आज ही जाएँ, ऑनलाइन करवा के उसका प्रिंट आउट निकलवाइए और निकलवा करके ले जा करके अपने कॉलेज में इसको जमा कर दीजिए, ठीक है। 28 फरवरी से पहले पहले आपको जमा कर देना है। जमा कर देंगे आपका एक काम ख़त्म हो जाएगा। अगर आप लोगों ने जमा कर दिया तो कोई बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जिन लोगों का छूट गया है, जो लोग अभी तक नहीं कर पाए, लेट हैं, तो वो लोग बिल्कुल जाग जाएँ और जा कर के कर लें। इसके बाद डेट नहीं बढ़ने वाली है, मैं बता दूँ ये लास्ट टाइम डेट बढ़ी है, इसके बाद अब डेट नहीं बढ़ेगी, तो प्लीज़ आप लोग जा कर के इसको कर लीजिए। दूसरी बात यह है कि वैसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डेट है आपके लिए यही है। इसके बाद की अगर मैं बात करूँ, अगर मान लीजिए इसके बाद भी आपका अट्ठाईस फरवरी से ओवर हो जाता है और आप नहीं भर पाते हैं तो विलंब शुल्क के साथ, कहने का मतलब ये हुआ कि आपको विलंब शुल्क देना पड़ेगा, क्योंकि आप लेट भर रहे हैं तो लेट के लिए एक अलग से शुल्क देना पड़ता है, पैसा थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। उसके लिए एक मार्च से पाँच मार्च के बीच अगर आप अट्ठाईस फरवरी तक अगर आप नहीं भर पाए तो फिर एक मार्च से पाँच मार्च तक के लिए को तक की डेट आपको और दी जा रही है कि भैया अब तो भर लो, लेकिन उसमें आपको एक शुल्क देना पड़ेगा। शुल्क का मतलब पैसा थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ेगा आपको, उसका, उसकी पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी क्योंकि आप लेट कर रहे हैं जानबूझ करके। दूसरी बात, भरे गए फॉर्मों की सत्यापन की तिथि, यानी कि उसको सत्यापित किया जाना चाहिए, यानी कि आपको कॉलेज में जमा करना है, कॉलेज में आपको जमा कर देना है छः मार्च से सात मार्च तक आपको कॉलेज के अंदर जमा कर देना, नहीं तो ऑनलाइन करवा के भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। छः मार्च से सात मार्च में आपको कॉलेज के अंदर इसके पहले पहले आपको जमा कर देना है, इसके पहले वो लोग वेरीफाई कर देंगे कॉलेज वाले, ठीक है। दूसरी बात यह है कि इसमें और एक डेट दी गई है, ऑनलाइन किए गए फॉर्मों की फॉर्मों को महाविद्यालय द्वारा समस्त शुल्क शुल्क लॉगिन से ऑनलाइन विश्वविद्यालय के खाते में जमा करने की तिथि, यानी कि जो आप पैसा देंगे वो ये तो कॉलेज का, कॉलेज की डेट है, ये आपको इससे ज़्यादा मतलब नहीं है, ये कॉलेज वालों के लिए कि इस डेट में उनको जो पैसा होगा उसको जमा करना है। जो लोग बोर्ड का, बोर्ड के फॉर्म का जो पैसा लेते हैं वो जमा करने की डेट ये कॉलेज के लिए है, ये आपके लिए नहीं है। आपके लिए डेट बस यहीं तक है। और ख़ास करके ये वाली डेट आप लोग याद रखिएगा, यही डेट आपके लिए नई वाली आई है अट्ठाईस फरवरी तक, यानी कि आपका जो फरवरी का लास्ट दिन है, बिल्कुल ये फरवरी तक आप लोग इसको कर सकते हैं। दूसरी बात, विश्वविद्यालय में परीक्षा form, hard copy, nominal roll, शुल्क जमा करने की तिथि, इसमें इसमें देखिए जो आपका हार्ड कॉपी निकलेगा उसको आप वैसे यहाँ पर बताया, मैं बताया हूँ कि जो सत्यापन की तिथि है यहाँ तक है, आप यहीं तक अगर जमा कर देंगे तो और अच्छी बात है, नहीं तो ऐसे वैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि जो परीक्षा फॉर्म की हार्ड कॉपी है, ठीक है, और रोल है, शुल्क है, ये सारी चीज़ें तेरह मार्च तक भी जमा की जा सकती हैं, लेकिन फिर आपको शुल्क देना पड़ेगा, ये भी याद रखिएगा, अलग से आपको उसकी पेनल्टी लगेगी लेट करने के लिए। तो लेट आपको नहीं करना है, आपको अट्ठाईस फरवरी से पहले पहले ही ले जा करके जमा कर देना है, ठीक है। अट्ठाईस फरवरी से पहले पहले आप लोग इसको ऑनलाइन करवा करके जमा कर दीजिए, जिन लोगों का ऑनलाइन अभी नहीं हुआ है। और अब आते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर पर, जो आप लोग लगातार मुझसे करते रहते हैं और पूछते रहते हैं। भाई आज ही दो तीन कमेंट आया हुआ था, सर बता दीजिए एग्जाम कब होगा। मैं बताते बताते थक गया हूँ कि अभी डेट नहीं आई है, नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन फिर भी लोग पूछते रहते हैं सर आप बताइए कब होगा, कब होगा, कब होगा। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत ही साफ साफ क्लियर शब्दों में लिखा गया है, आप पढ़ने की कोशिश करिए। वैसे इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोग खुद ही इसको डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करके वहाँ से खूब इत्मीनान से बैठ करके इसको पढ़ सकते हैं पूरा डिटेल में। मैं इसकी इंपॉर्टेंट बातों को सिर्फ बता रहा हूँ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सिक्स नंबर में कि परीक्षा प्रारंभ होने की जो प्रस्तावित तिथि है, परीक्षा प्रारंभ होने की प्रस्तावित तिथि परीक्षा तिथि बाद में घोषित की जाएगी। इस सेक्शन में लिखा हुआ है कि तिथि नहीं बताई गई, इसकी डेट नहीं बताई गई है, बोला गया ये बाद में घोषित की जाएगी, यानी कि कोई डेट नहीं आई है। याद रखिए, अगर कोई बोलता है मार्च में होगा, अप्रैल में होगा, कब होगा, मई में होगा, तो मत मानिएगा, क्योंकि अभी यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि बाद में घोषित की जाएगी, यानी कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन कोई नहीं आया है। यूनिवर्सिटी अभी ये डिसाइड नहीं की है कि कब तक एग्ज़ाम करवाएगी, ना ही कोई अनुमान यहाँ पे बताई है कि इतने दिनों बाद या इस महीने में एग्ज़ाम हो सकता है, ऐसा कुछ यहाँ पे लिखा गया नहीं है। जो लोग भी बता रहे हैं वो अपने से बता रहे हैं, मनगढ़ंत बता रहे हैं, तो उसको आप लोग मत मानिएगा, मैं तो यही बोलूँगा पहली बात। यानी कि आप बिल्कुल ये बोल सकते हैं कि परीक्षा की कोई डेट अभी तक आई नहीं है, तो कब तक होगी एक मैं अपनी तरफ से अगर आप लोग मुझसे पूछेंगे तो मैं अपनी तरफ से भी मैं सिर्फ अनुमान बता रहा हूँ, मैं बता दूँ, मैं भी कोई ऑफिशियल यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ कि नहीं इसी टाइम तक होगा, ये बदल भी सकता है, उससे पहले भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है। क्योंकि अभी आप देख पा रहे हैं कि ये मार्च तक तो बिल्कुल यहाँ पर लिखा, जो लास्ट इसकी जो डेट लिखी गई है आप देख रहे हैं तेरह से अट्ठारह मार्च तक तो यहाँ पर लिखा गया है कि ये जो बोर्ड का फॉर्म वगैरह है ये सब जमा होगा और तीन पाँच वाला काम होगा, ठीक है।
तो इसका मतलब ये हुआ कि मार्च में तो पेपर नहीं होगा, क्योंकि अभी तक आपका जब बोर्ड का फॉर्म ही अप्लाई हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि पेपर तो इतना जल्दी हो नहीं पाएगा, पेपर तो नहीं ही होगा मार्च में, ये तो बिल्कुल कन्फर्म है। इसका मतलब अप्रैल में हो सकता है क्या? तो अप्रैल में भी शुरुआती दिनों में तो मुझे लगता है कि नहीं हो पाएगा। हाँ, ये हो सकता है कि अप्रैल लास्ट तक एग्ज़ाम जो है आपका वो हो जाए, तो बिल्कुल ये आप बोल सकते हैं कि अप्रैल लास्ट तक एग्ज़ाम होने की संभावना बिल्कुल बन रही है। अप्रैल लास्ट तक एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि बीएड का एग्ज़ाम आप देखेंगे अप्रैल के शुरू में है, दो, दो अप्रैल और चार अप्रैल को है बीएड थर्ड सेमेस्टर का पेपर। तो इसका मतलब है कि बीएड वगैरह का जब पेपर हो जाएगा तो उसके बाद मुझे लगता है कि आप लोगों का पेपर शुरू होगा, यानी कि मार्च सॉरी अप्रैल लास्ट आप बोल सकते हैं। मार्च में तो नहीं होगा, ये कंफर्म है, अप्रैल लास्ट आप बोल सकते हैं कि हो सकता है। हो सकता है कि अप्रैल भी क्रॉस हो जाए, हो सकता है कि वैसे अप्रैल शुरू में ही हो सकता है शुरू हो जाए, लेकिन मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कर सकता। हाँ, मुझे जो ऐसा लगता है कि अप्रैल लास्ट वीक तक आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाना चाहिए, इतने तक में हो जाएगा। बहुत लेट होगा तो भी अप्रैल की जो लास्ट डेट है, मतलब लास्ट मंथ की जो डेट है, वहाँ तक बिल्कुल शुरू हो जाना चाहिए, मतलब अप्रैल लास्ट बोल लीजिए। तो आपको अपना जो प्लान बना करके चलिए पढ़ाई का, वो अप्रैल लास्ट बना करके चलिए कि अप्रैल लास्ट तक में बिल्कुल आपका जो पेपर है वो होना स्टार्ट हो जाएगा। तब तक आपका बिल्कुल तैयार हो जाना चाहिए, जो भी छूटा हुआ है वो सारी चीज़ें तैयार हो जानी चाहिए। मतलब कुल मिला के आपके पास अभी फरवरी चल रही है, तो अभी भी दो महीने आपके पास बिल्कुल बचे हुए हैं, मार्च और अप्रैल, ठीक है। तो इतने में आप लोग बिल्कुल इसको तैयार कर लीजिए। तो ये सबसे बड़ा जो आपका क्वेश्चन था कि पेपर कब होगा, मैंने आपको बिल्कुल नोटिफिकेशन में दिखाया कि यहाँ पर साफ लिखा है कि कोई डेट इसकी घोषित नहीं की गई है, तो आप लोगों को विश्वास नहीं करना चाहिए किसी पर भी, मेरे ऊपर भी नहीं करना चाहिए। जो मैंने बताया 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 डेट, वो बस एक अनुमान है, मेरा अनुमान है, पर्सनली मेरा अनुमान है, बाकी यूनिवर्सिटी की तरफ से कुछ भी ऐसा कहा नहीं गया है। तो ये बातें आप लोग ध्यान देंगे। और ये आप देख सकते हैं ओरिजिनल बिल्कुल नोटिफिकेशन है, मैं वैसे इसका लिंक दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ से डाउनलोड करके इसको आराम से पढ़ सकते हैं। ये देख पा रहे हैं कि आप यहाँ पे साइन वगैरह भी बाकायदे की हुई है यूनिवर्सिटी की, ठीक है, परीक्षा परीक्षक नियंत्रक की। तो ये और ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कब आया है, 20 फरवरी को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और मैं 21 फरवरी को आज यहाँ पर वीडियो बना करके अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपकी आपका पूरा नोटिफिकेशन था। उम्मीद करते हैं कि आपको नोटिफिकेशन पसंद आया होगा। आ, मेरी बताई हुई बातों से कुछ आपका लाभ होगा, कुछ आपका फ़ायदा होने वाला है, फ़ायदा तो होगा ही होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ आगे की और भी इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशंस आपकी यूनिवर्सिटी के पाने के लिए प्लीज़ चैनल को अगर अगर अभी तक अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने सभी दोस्तों की नोटिफिकेशन भेज दीजिए, जिन जिन लोगों को बिल्कुल डाउट है कि कब पेपर होगा, एग्जामिनेशन फॉर्म अगर नहीं भर पाए हैं या कोई ऐसा डाउट है तो उन लोगों को प्लीज़ भेज दीजिए ताकि उन लोगों की हेल्प हो जाए, ठीक है। वीडियो को आप लोग पेशेंस बना करके, थोड़ा सा लंबा वीडियो बन गया, यहाँ तक देखिए, इसके लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। और जो लोग अच्छा अच्छा कमेंट करते हैं मेरे वीडियोज़ पर, उन लोगों को भी एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।